CAA और NRC के विरोध में हुई हिंसा की जांच जैसे जैसे आगे बढ़ रही है उसी तरफ PFI की भूमिका और गहरी होती जा रही है रव शरीफ के रिमांड में UPSTF और ATS को ऐसी जानकारिया मिली हैं जो देश को दंगो की आग में जोकने की साज़शों की तरफ साफ साफ इशारा कर रही है लगनों में NRC और CA के विरोध के दोरान जो हिंसा की आग भड़की थी वो अपने पीछे काई सवाल छोड़ गई थी जिसके बाद अब धीरे धीरे उस खतरनाग साज़श पर पड़ा परता हटने लगा जिसके आरोप सीधे PFI यानि की पॉप्यूलर फ्रंट आफ इंडिया पर लग रही है दरज़र रऊफ शरीफ को STF ने रिवांट पर लिया था और पूछताज के तोरा उसने जो खुलासे किये हैं उससे ये साफ हो रहा है कि PFI और उसके स्टूनेंट यूनेट CFI देश में इंस जफिराने के लिए खाड़ी देशों से पैसा ले रहे थे रऊफ शरीफ PFI की टीम में कानूनी जानकार लोग को ही शामिल करता है ऐसा STF की जाच में सामने आया है कि रऊफ ने LLB के कई छात्रों को PFI का सदस्थ से बनाया है ऐसा इसलिए है जिससे कोई भी सदस्थ से अगर गिरफतार होता है तो वो अपनी खुद की पैरवी कर सके इसके अलावा उसकी मदद के लिए वकालत पेशा लोग खड़े हो सकें कोर्ट में जिरह कर सकें और STF और पुलिस के सवालों की काठ प्रस्तुत कर सकें रहुफ ने जो खुला सकिया है उसके मताबे एरल में चार बैंक खातों में दो साल में दो करोर रुपे आए इनमें से एक करोर से जादा रुपे उमान से भेजे गए बाकी रकम अलाकरा खातों में आल्लाइन ट्रांसफर हो रकम भेजने वाले कुछ लोगों के नकली नाम भी सामने आए स्टीएफ रौफ शरीफ के सभी चार खाते सीज करने की त्यारी कर रही है प्यफाई की स्टूडेंट विंग सीफाई के रास्टी महासचिव रौफ शरीफ के खाते में करीब दो करोड रौब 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 प्रदेश में जाती हिंसा फैलाने की साजिश रचने के आरोपियों को मदद पहुचाने के लिए दिया गया था STF अधिकारियों की माने तो विदेशों से भेजी का इस रगम का इस्तमाल तेश में हिंसा फैलाने और सामप्रदाइक माहौल बिगाड़ने के लिए किया गया फिरहार STF ये पता लगानी की कोशिश में जुटी है कि परदे के पीछे छिपेवे कौन से चेहरे हैं जो खाड़ी देशों से भारत को हिंसा की आग में जोगने की साजिश रच रहे हैं वहीं कुछ नाम तो सामने आए हैं लेकर सूत्रों ये मानें तो ये ना नकली है का जो एम है हर स्थान पर हर जिले में एक स्कॉट बनाना उसको ट्रेन करना आम करना और उन्हें खास टास्क देना दंगे फैराने में उनकी किस प्रकार से साजिश करनी है और उसके बाद कैसे सौयम को डिफेंड करना है कैसे ओफेंसिव स्टेप्स लेने हैं ये सब इनके ट्रेनिंग का हिस्सा है जब इनके बारे में जानकारी जो प्राप्त हुई है उससे हम आगे कारवाई करेंगे कई पी फाई के कई नए मेंबर्स के बारे में जो अभी तक जिनके जानकारी नहीं थे उनके नाम भी प्रकास में आया है और इंवेस्टिगेशन को हम आगे ब अब जो पुलिस का स्टडी रिमांड थी वो समाप्त हो चुकी है और उसे वापस मत्रा जेल में दाकिल किया जा चुका है। लिगलाइस करने के लिए तमाम फरजी दस्तावेज प्रस्तुत किये हैं स्टीफ इन दस्तावेजों की जाच कर रही है। लिगलाइस कर रही है।